तो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूं आप सब बहुत अच्छे से होंगे। तो जैसा कि आप देख रहे हैं, जो संयुक्त प्रवेश परीक्षा की जो काउंसलिंग है या पॉलीटेक्निक प्रवेश परीक्षा की जो काउंसलिंग है 2021 के लिए, वो वर्तमान में प्रचलित हैं। तो पिछले बार जो मैंने वीडियो बनाया था उसमें जो शेड्यूल जारी किया गया था या तिथियां जारी की गई थी और निर्देश जारी किए गए थे संयुक्त प्रवेश परीक्षा परिषद की तरफ से, उसके बारे में मैंने आपसे बताया था। तो उसके बाद कुछ उन्होंने अपडेट्स भी किए हैं। अपडेट्स के लिए मैंने आपसे बताया था जो jeecup यानी J double E C U P की जो वेबसाइट है, ऑफिशियल वेबसाइट से, उसको आपको नियमित रूप से विजिट करते रहना है, क्योंकि जो भी उसमें चेंजेस होते हैं या अपडेट्स होते हैं तो वो आपको उसमें पता चल जाते हैं, बता दिए जाते हैं। तो वो चेंजेस क्या हुए हैं या अपडेट्स क्या हुए हैं, इसको हम थोड़ा देख लेते हैं। तो पहले चरण में अभी पहले से तीसरे तक की काउंसलिंग चल रही है। तो पहले तीन राउंड के लिए फर्स्ट राउंड का भी चल रहा है काउंसलिंग, तो उसमें रजिस्ट्रेशन का प्रोसेस हो गया है। फर्स्ट राउंड के लिए चौदह से सोलह तारीख तक का था आपका रजिस्ट्रेशन में दो सौ पचास रुपये की फ़ीस भी जमा करनी पड़ती है, तो वो आप लोगों ने जमा कर दी होगी। और जो फर्स्ट राउंड की चॉइस फिलिंग और लॉकिंग थी तो वो चौदह तारीख से सोलह तारीख तक होनी थी और सोलह तारीख को तीन बजे तक होना है। ये बहुत महत्वपूर्ण अपडेट है। तो तीन बजे तक जो भी छात्र छात्राएँ रजिस्ट्रेशन कराए हैं, फीस जमा किया है ऑनलाइन, वो अपनी चॉइस फिलिंग और चॉइस को लॉक जरूर कर देना है। इस बात का विशेष तौर पर ध्यान रखना है कि जो भी चॉइस आपने भरी है उसको आप लोग लॉक कर दें। यदि आप लॉक नहीं करेंगे तो वो आपको अलॉटमेंट के लिए कंसीडर नहीं होगा। तो 16 तारीख को तीन बजे तक आपने उसको लॉक कर दिया होगा, इसका मुझे पूर्ण विश्वास है। उसके बाद जो सीट अलॉटमेंट है तो वो 16 तारीख को ही आपका रिजल्ट आ जाएगा। हो सकता है शाम तक या रात तक रिजल्ट आपका जारी कर दिया जाए फर्स्ट राउंड का जो आपका काउंसलिंग हुई है। उसके बाद जो महत्वपूर्ण स्टेप है, जिनको भी सीट मिल जाए, यदि आपने फ्रीज कर लिया है तो फ्रीज कैंडिडेट्स को जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन सेंटर जो आपने सेलेक्ट किया है, प्रत्येक जनपद में पॉलीटेक्निक में बनाया गया है, वहाँ पर जाकर समय से यानी सत्रह, अठारह और उन्नीस को, यानी सत्रह से उन्नीस तारीख को पाँच बजे तक आपको डॉक्यूमेंट अपने वेरीफाई करा लेने हैं। यदि आप डॉक्यूमेंट वेरीफाई नहीं कराएंगे तो आप इस काउंसलिंग प्रक्रिया से बाहर हो जाएंगे। और दूसरा, जिन्होंने फ्लोट किया है, फ्लोट का मतलब है कि जो चॉइस आपको मिली है, जो कॉलेज अलॉट हुआ है, उससे आप संतुष्ट नहीं हैं, आप उससे ऊपर का जो चॉइस आपने भरा था वो आप चाहते हैं, तो फ्लोट कर देना है। तो फ्लोट कैंडिडेट्स को तीन हज़ार रुपये ऑनलाइन जमा करने होंगे, तो वो भी आपको सत्रह से उन्नीस के बीच में तीन हज़ार रुपये ऑनलाइन डिपॉजिट कर देने हैं। यदि आप ऑनलाइन डिपॉजिट नहीं करेंगे तीन हज़ार रुपये तो आपकी वो सीट भी कैंसिल हो जाएगी और आप हो सकता है काउंसलिंग प्रक्रिया में प्रतिभाग ना कर पाएँ। तो ये बहुत ही महत्वपूर्ण डेट्स हैं आपके लिए। सोलह तारीख को आज आपका रिजल्ट आ जाएगा। उसके बाद सत्रह से उन्नीस के बीच में आपको शाम पाँच बजे तक फ्रीज जिन्होंने कर लिया है, यानी जो कॉलेज मिला है जिससे आप संतुष्ट हैं, जो आपको ब्रांच मिली है उससे आप संतुष्ट हैं पूरी तरह से, फ्रीज करिए। और सत्रह से उन्नीस के बीच में जो आपने हेल्प सेंटर चूज़ किया है, सहायता केंद्र का चयन किया है अपने जनपद का, वहाँ पर जा कर के जो आपने भरा होगा काउंसलिंग का रजिस्ट्रेशन कराते समय हेल्प सेंटर का नाम, उसी पॉलीटेक्निक में जा कर के आपको वेरिफिकेशन कराना है अपने डॉक्यूमेंट्स का। और वो जब हो जाए वेरिफिकेशन के बाद एक स्लिप मिलेगी, उसके बाद फिर आपको अपनी फ़ीस भी जमा कर देना है पूरी ऑनलाइन। ये ध्यान रखिएगा महत्वपूर्ण बात, ऑनलाइन फ़ीस आपकी पूरी जमा होगी जो फ्रीज कैंडिडेट्स हैं वो भी कब डेट है, सत्रह से उन्नीस के बीच में। और जिन्होंने फ्लोट कर लिया है तो फ्लोट के लिए भी बताया कि उनको तीन हज़ार रुपये जमा करने होंगे, तभी उनका नेक्स्ट उसके लिए कंसीडर किया जाएगा नेक्स्ट राउंड के लिए। तो फ्लोट होगा तो वो सीट आपकी सुरक्षित रहेगी, यदि उससे हायर मिलती है तो आपका वो सीट चली जाएगी और हायर जो आपने चॉइस भरी होगी वो सीट आपको मिल जाएगी। इसी तरह से सेकेंड राउंड का जो रजिस्ट्रेशन होगा, यदि किसी ने रजिस्ट्रेशन अभी तक नहीं कराया है तो नए सिरे से रजिस्ट्रेशन वो करा सकता है, लेकिन यदि किसी ने रजिस्ट्रेशन एक बार करा लिया है तो उसको बार बार रजिस्ट्रेशन नहीं कराना है, वो तीनों चरण की काउंसलिंग में भाग ले सकता है या सभी चरण की काउंसलिंग में भाग ले सकता है, पूरी काउंसलिंग प्रक्रिया में भाग ले सकता है, सिर्फ एक बार रजिस्ट्रेशन कराना है। लेकिन कुछ बच्चे जो रह गए हों, छूट गए हों, तो वो सेकेंड राउंड में रजिस्ट्रेशन करा सकते हैं। उसकी डेट है अठारह सितंबर से उन्नीस सितंबर। सेकेंड राउंड का जो रिजल्ट निकलेगा वो बीस सितंबर को निकलेगा। उसके बाद डॉक्यूमेंट वेरीफाई कराना है, जो फ्रीज कैंडिडेट होंगे 21 से 22 के बीच में पाँच बजे तक, और जो फ्लोट कैंडिडेट हैं उनको भी अपना तीन हज़ार रुपये सिक्योरिटी मनी जमा करना पड़ेगा 21 से 22 के बीच में। तो 21 से 22 सितंबर तक कर लीजिए। उसके बाद जो तीसरे चरण का जो आपका काउंसलिंग है वो आपका 21 से थर्ड राउंड का जो रजिस्ट्रेशन होना है वो 21 से 22 तारीख तक होना है, 21 सितंबर से 22 सितंबर तक। उसके बाद थर्ड राउंड का सीट अलॉटमेंट तेईस सितंबर को हो जाएगा। उसके बाद चौबीस सितंबर से छब्बीस सितंबर को पाँच बजे तक आप जो भी फ्रीज कर दिए हैं वो अपना जाकर डॉक्यूमेंट वेरीफाई करा लेंगे और ऑनलाइन फ़ीस पूरी जमा कर देंगे। जो आपका फ्लोट कैंडिडेट्स हैं जिन्होंने फ्लोट कराया है या फ्लोट नहीं कराया है, इस वाले राउंड में फ्लोट का ऑप्शन है या नहीं है, क्योंकि थर्ड राउंड तक पूरे जो भी होंगे वो अलॉट हो जाएंगे। उसके बाद चौथे, पाँचवें और छठवें राउंड की जो काउंसलिंग है वो अलग से होगी। तो जो भी आपका है हेल्प डिस्ट्रिक्ट हेल्प सेंटर जो आपके बने हैं, जो आपने सहायता केंद्र चूज़ किया है, तो सभी जो अलॉटेड कैंडिडेट्स हैं वो ऑटोमेटिक फ्रीज मान लिए जाएंगे तीसरे राउंड की काउंसलिंग में, उसमें फ्लोट का ऑप्शन आपके पास नहीं रहेगा। तो ये आपके सारे आपको है। उसके बाद अगर आपने एडमिशन ले लिया है, फीस आपने जमा कर दिया है, लेकिन आप विड्रॉल करना चाहते हैं यानी एडमिशन अपना कैंसिल कराना चाहते हैं, तो वो 17 सितंबर से 26 सितंबर के बीच में आप कभी भी कर सकते हैं। लेकिन यदि आप विड्रॉल का आप ऑप्शन चूज़ करते हैं तो आप नेक्स्ट राउंड के किसी भी काउंसलिंग के चरण में भाग नहीं ले पाएंगे।
तो ये थे महत्वपूर्ण अपडेट और महत्वपूर्ण तिथियाँ। तो मेरा आप सभी से अनुरोध है, जो भी मेरे वीडियो को देख रहे हैं, जो पॉलीटेक्निक के स्टूडेंट्स हैं या जो पॉलीटेक्निक के कोई भी पॉलीटेक्निक से जुड़े हुए शिक्षक लोग हैं, यदि देख रहे हो तो अपने जो जानने वालों को ज़रूर बता दें, उनको सही जानकारी दें। यदि आपको जानकारी ना हो तो बच्चों को बताएँ कि जो ऑफिशियल वेबसाइट है J double E C U P dot N I C dot in, उसको विजिट करें, वहाँ जो निर्देश दिए गए हैं उनका पूर्णतः पालन करें। यदि वो निर्देशों को ना पढ़ पाएँ तो किसी पढ़े लिखे व्यक्ति को पढ़वा लें और दिखा दें कि बता दीजिए भैया पढ़ कर कि हमको किस तरह से क्या करना है, किस डेट में क्या करना है। क्योंकि पिछले जो रिकॉर्ड रहा है उसमें मैंने ये नोटिस किया है कि बहुत सारे छात्र छात्राएँ उसको डिटेल पढ़ ना पाने के कारण या उनको जानकारी ना हो पाने के कारण प्रवेश से वंचित रह गए। मान लीजिए समय पर डॉक्यूमेंट वेरीफाई नहीं कराए तो उनका प्रवेश निरस्त हो गया, या समय पर तीन हज़ार रुपये फ्लोट के लिए या फिर फ्रीज करने के बाद जो फी पूरी फीस है आपकी पॉलीटेक्निक की वो नहीं जमा की तो आपका प्रवेश निरस्त हो गया, या डॉक्यूमेंट जो वेरिफिकेशन सेंटर है कई बार वो गलत भर दिया और बच्चों को डॉक्यूमेंट वेरीफाई के बारे में पता ही नहीं रहा तो उनका प्रवेश निरस्त हो गया। तो इस तरीके की चीज़ें आपके साथ ना हो, इसलिए आप अलर्ट और सतर्क रहिए। किसी जानकार व्यक्ति से जो पढ़ा लिखा व्यक्ति हो, सही जानकारी आपको दे सके, उससे जा कर के jeecup की वेबसाइट के बारे में बताइए, या वो पढ़ा लिखा व्यक्ति है तो jeecup की वेबसाइट के बारे में बताए कि इस पर आप जाइए, इसमें जो निर्देश दिए गए हैं उन्हीं का अक्षरशः आप पालन करिए, उसी के अनुसार काउंसलिंग होगी, उसी के अनुसार सारी चीज़ें होंगी। जो भी मेरा वीडियो देख रहे हैं, जो स्टूडेंट्स मेरे हैं या पहले के पुराने स्टूडेंट्स हैं या कोई अन्य लोग हैं, तो कृपया यदि आपके पास कोई भी छात्र छात्रा या अभ्यर्थी काउंसलिंग के संबंध में आपसे कुछ भी पूछे तो आप उसको ये मत कहिए कि पिछले साल तो ऐसा होता था तो आप ऐसा कर लीजिए। उसको प्लीज़ आप ये बताइए कि इस समय jeecup की जो ऑफिशियल वेबसाइट है आप उसको विजिट करिए, उसमें जो निर्देश दिए गए हैं आप उसको फॉलो करिए और उसके अनुसार अपनी काउंसलिंग कराइए। यदि आप उसको वो खोल करके वेबसाइट उसमें जो दिए गए निर्देश हैं उनको आप पढ़ करके बता सकें या उनको सही जानकारी बच्चों को दे सकें तो फिर वो बहुत ही अच्छी बात हो जाएगी। ए, आप एक तरह से सबकी हेल्प कर पाएंगे, अपने जानने वालों की, अपने रिश्तेदारों की, अपने परिवार वालों की। आपके गांव में कोई भी व्यक्ति यदि बच्चा किसी का भरा है तो वो सही तरह से काउंसलिंग में प्रतिभाग करके अपनी सीट सुरक्षित कर पाएगा और पॉलीटेक्निक में अपना करियर बना पाएगा, उसमें अपना एडमिशन ले पाएगा। तो इस तरह से, और इसके अलावा हिंदी में ही ये सारे के सारे जो मैं आपको दिखा रहा हूँ पीडीएफ, ये सारा आपको उसमें दिया हुआ है। जो आरक्षण के जो प्रारूप होते हैं, जो भी फॉर्मेट होते हैं रिजर्वेशन के, वो उसी वेबसाइट में मिल जाएंगे। रिजल्ट आपका उसी वेबसाइट में फर्स्ट राउंड का मिलेगा, सेकंड राउंड का सभी मिलेगा। तो ऑफिशियल वेबसाइट को J double E C U P dot N I C dot in को कंटिन्यू आप विजिट करते रहिए और उसमें जो भी तिथियाँ आपको दी जाएँ, जो निर्देश दिए जाएँ, उनका अक्षरशः आप पालन करते रहिए।
तो यही मेरा आज का वीडियो था। उम्मीद करता हूँ कि मेरी बात आपको समझ में आई होगी और आप काउंसलिंग में सही तरीके से प्रतिभाग करके अपनी मनचाही सीट और मनचाहा जो इंस्टीट्यूट है वो आप ले पाएंगे, ऐसा मुझे पूर्ण विश्वास है। तो इन्हीं शुभकामनाओं के साथ आज के इस वीडियो को मैं यहीं विराम देता हूँ। Thank you very much. आपका दिन शुभ हो।